हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं doctor S M Prajapati, UP from Nepal border से अपने यूट्यूब चैनल में आप लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमारी आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा लास्ट तक देखें, चाहे आप हमारी वीडियो को यूट्यूब पर देख रहे हैं या फेसबुक पर देख रहे हैं, कहीं पर भी देख रहे हैं, वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें, स्किप ना करें। अगर आप लास्ट तक नहीं देखते हो, ध्यान से नहीं देखते हो तो कुछ भी समझ में नहीं आएगा और फिर आप जो है व्हाट्सएप पर पूछोगे, व्हाट्सएप पे कोई रिप्लाई नहीं मिलेगा आपको, ठीक है। तो इसलिए वीडियो को पूरा लास्ट तक देखें, एक एक बात को ध्यान से सुने, ठीक है। दोस्तों, अगर किसी को जॉइंट पेन की शिकायत है, जॉइंट पेन कहीं भी रहता है, चाहे डखने पे हो गया, घुटने में हो गया, ठीक है, या गर्दन में हो गया, कमर में हो गया, ठीक है, तो जॉइंट पेन कितना परेशान करता है ये शायद जिसको होता है वही जानता है, ठीक है। और एक जॉइंट पेन होता है जो है गठिया, ठीक है, घुटने का दर्द, ये तो और भी प्रॉब्लम करता है। कितने लोगों की जो है घुटने की ग्रीस ख़त्म हो जाती है, हड्डी से कटकट की आवाज़ आती है, ठीक है, पैर टेढ़ा हो जाता है, और कितने लोगों की तो जो समझ लो कि चलने फिरने लायक नहीं रहते हैं, ठीक है। तो आज हम गठिया के लिए बहुत ही आसान घरेलू नुस्खा आपको बताने जा रहे हैं, जो कि बहुत ही रामबाण नुस्खा है गठिया के लिए, जॉइंट पेन के लिए। अगर आप इस नुस्खे का इस्तेमाल करते हैं, पहले ही दिन से आपको आराम मिलना चालू हो जाएगा, ठीक है। इतना पावरफुल नुस्खा है ये। और दोस्तों, हम अपने से कुछ भी नहीं बताते हैं, जो भी है आयुर्वेद में जो लिखा हुआ है वो चीज़ आपको बताते हैं, ठीक है। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखें, ध्यान से देखें, ठीक है। और जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। एक वीडियो बनाने में दो से तीन घंटे का टाइम लगता है और आप लोग लाइक नहीं करते हो, दस सेकंड का काम है। आप लाइक कर दोगे तो हमारा क्या हो जाएगा भैया, हैं? ऐसा तो नहीं है कि आप लाइक करोगे हमको दो चार हज़ार का फ़ायदा हो जाएगा। अरे एक मोटिवेशन मिल जाएगा कि हाँ आप हमारी कंटेंट को जो है आप पसंद करते हो, हमको पसंद करते हो, हमारे वीडियो को पसंद करते हो, एक मोटिवेशन मिल जाएगा और क्या, ठीक है। तो वीडियो को लाइक कर दें, एक शेयर ज़रूर करें। पता नहीं आपका एक शेयर किसका कहाँ पे भला कर देगा, कोई नहीं जानता है। जिसका भला होगा वो आपको दुआ ही देगा, ठीक है। तो इसलिए वीडियो को जो है शेयर ज़रूर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारे आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहे। अगर फेसबुक पेज पर हैं तो पेज को फॉलो कर ले, हमसे जुड़ जाएं, आपका फ़ायदा ही है, नुकसान तो है नहीं कोई, ठीक है।
तो चलिए गठिया का नुस्खा आपको बता देते हैं क्या करना है। आपको इसमें तीन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। हर सिंगार का पौधा आपने देखा होगा, हर जगह मिल जाता है। अगर नहीं है तो आप जो है नर्सरी से ला करके इसको घर पे लगा लेना। एक तरह का फूल होता है, ठीक है, लेकिन बहुत ही जो है फ़ायदेमंद है, बहुत ही फ़ायदा करता है, बहुत ही काम की चीज़ है हर सिंगार। अगर नहीं समझ में आता है तो गूगल पर सर्च कर लेना, ठीक है। तो एक खुराक मैं आपको बता दे रहा हूँ, उसके हिसाब से आप अपना जो है मैनेज करते रहना इसको, ठीक है। दस हर सिंगार का पत्ता लेना है आपको, ठीक है। और जो है एक अंगुल के लगभग जो है अदरक लेना है और दो लौंग लेनी है, ठीक है। हर सिंगार के पत्ते का उसको पीस करके चटनी बना दें, ठीक है। अदरक को कूट करके उसका भी चटनी बना लें आप, और दो फूल वाली लौंग को कूट करके उसका पाउडर कर लें आप, ठीक है। एक गिलास पानी लें और उसमें जो है उसको अच्छी तरह से उबालें, कम से कम दो तीन मिनट तक उसको उबालें, ठीक है। और उबालने के बाद उसको जो है छान लें। छानने के बाद थोड़ा ठंडा कर लें, गुनगुना ही उसको जो है सेवन करें। सेवन करने का तरीका है, सुबह ब्रश करने के बाद खाली पेट गुनगुना ही पीना है। दोस्तों पहले ही दिन से आपको फ़ायदा होने लगेगा, ठीक है। और आपकी गठिया की प्रॉब्लम कैसी भी होगी, कुछ दिन तक अगर इसका इस्तेमाल आप कर लिए तो गठिया की समस्या आपकी ख़त्म हो जाएगी, ठीक है। बहुत ही बेहतरीन नुस्खा है। घुटना में अगर ग्रीस ख़त्म हो गया है, कट कट की आवाज़ आती है, यहाँ तक कि ये नौबत है कि मतलब अब घुटने चेंज करवाने पड़ेंगे ना, फिर भी ये नुस्खा बहुत कारगर है, ठीक है। तो ये नुस्खा आप ज़रूर आजमाएं, ठीक है। साथ में थोड़ा परहेज भी करें, नॉनवेज वगैरह ना खाएं, बीड़ी, शराब, सिगरेट, गुटखा, ठीक है, इन सारी चीज़ों का परहेज करें। पेट को हमेशा साफ़ रखें, ठीक है, तभी नुस्खा काम करता है। तो दोस्तों ये थी जानकारी। जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, ठीक है। और अगर किसी को सेक्सुअल कोई प्रॉब्लम है, जैसे लिंग टेढ़ा है, छोटा है, पतला है, सेक्स टाइमिंग की कमी है, पेशाब में धात जाता है, शाद शादी हो गई है, बीवी को संतुष्ट नहीं कर पाते हैं, ठीक है, तो आप हमारे यहाँ से दवा मंगवा सकते हो। वीडियो में हमारा व्हाट्सअप नंबर है, अगर दवा मंगाना है तो मैसेज करें, दवा नहीं मंगाना है तो मैसेज ना करें। वीडियो की रिकॉर्डिंग कुछ भी पूछने के लिए मैसेज ना करें, वीडियो में मैंने सब कुछ बता दिया है, ठीक है। अगर वीडियो के रिकॉर्डिंग कोई भी मैसेज कॉल करते हैं तुरंत ब्लॉक हो जाएंगे, ठीक है।
नहीं समझ में आता है वीडियो को दो बार चार बार देख लो, ठीक है। अगर दवा मंगाना है तभी मैसेज करें। और किसी को भी अगर शादी के दस बीस साल हो गए हैं, बच्चे नहीं हो रहे हैं, प्रॉब्लम चाहे हस्बैंड में है या वाइफ में है, चाहे जितना पैसा खर्च कर चुके हैं, दस लाख बीस लाख दो लाख चार लाख, अगर कहीं से भी आपको काम नहीं हुआ है, बच्चा नहीं हो रहा है, तो हंड्रेड एंड वन परसेंट पक्का गारंटेड दवा है हमारे पास, ठीक है। तीन महीने का कोर्स है, चौदह हज़ार रुपये का खर्चा है। जिनको भी दवा मंगाना है व्हाट्सएप पर मैसेज करें, दवा नहीं मंगाना है तो मैसेज ना करें। और हाँ, बकवास करने के लिए तो कत्ती मैसेज ना करें। आप ये बोलो कि नहीं हमको स्टाम्प पेपर पर मोहर मार करके दो, तो जहाँ पर दो लाख चार लाख दस लाख खर्च किए वहाँ पर स्टैम्प पेपर पर नहीं साइन करवाए, वहाँ पर करवाते तो जूते मारता, ठीक है। तो ऐसे लोग बिल्कुल भी वीडियो से दूर रहें, ठीक है, मैसेज ना करें मेरे को। जिनको विश्वास है उनके लिए गारंटी है, ठीक है। आप पहले दवा मंगाओ, बकवास करने से कुछ नहीं होता है। चौदह हज़ार रुपये कुछ भी नहीं आजकल के ज़माने में, और तीन महीने का कोर्स है चौदह हज़ार रुपये में, फ़ायदा पक्का होगा। जिनको भी दवा मंगाना है वीडियो में व्हाट्सअप नंबर है, मैसेज करें, ठीक है। और ये दवा हम खुद तैयार करके भेजते हैं, किसी कंपनी मार्केट की दवा नहीं देते हैं, ठीक है। लेकिन अब बकवास करने वाले तो बात पे बात, बात पे बात, केवल फालतू बात करेंगे। पैसे का नाम सुन करके तो पहले ही फटी पड़ी है, बस केवल बकवास करते हैं, बहाना करते हैं, ठीक है। तो ऐसे लोगों से रिक्वेस्ट है कि मैसेज ना करें, जिनको विश्वास है मैसेज करें, दवा मंगाएं, पक्का फ़ायदा होगा, ठीक है। तो दोस्तों मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Okay, thank you.